जैश्री किष्णा दोस्तो बियसरा फैमिली में आपका स्वागत है दोस्तो बैसाग का बहुत ही पावन महिना चल रहा है शनिवार का दिन बहुत ही शेष्ट और शुब माला गया है दोस्तो इस दिन किया जाने वाला एक अध्वुत उपाय हम आपको बता रहे हैं दोस्तो शिबलिन के रूप में माना गया है इस समय पर पूजा करने से भगवान शंकर बहुत ही शीग्र प्रसन होते हैं अगर आप प्रदोशकाल में यह उपाय नहीं कर पाए तो आप सुबह से शाम तक कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं दोस्तो उस उपाय को जानने से पहले अग आपको एक लोटा जल लेना है पीतल या तामबे के लोटे में जल ले ले उसके अंदर आपको कुछ ना कुछ अवश्य डालना चाहिए आप शक्कर डाल सकते हैं या फिर आप मतलब 11 या 21 दाने अक्षद के अवश्य डालने चाहिए और साथ ही आपको थोड़े से काले ति का और दो लोहे की कील जो लोहे की कीले होती है चोटी बड़ी कैसी भी आपको मिल जाए वो लेनी है और एक रुबे का सिक्का और लोहे की कील को आपको पूरे घर में घुमा लेना है घुमाने के बाद आपको एक दीपक भी तियार करना है आपको एक लाल बत्ती का दीपक यानि कलावे से आपको बाती बना लेनी है उसके अंदर आपको सरसो का तेल डालना है और उसके अंदर भी आप थोड़े से काले तिल अवश्य डाले साथी दोस्तों आपको एक दीपक और त्यार करना है वो भी आपको सरसो के तेल का ही दीपक त्यार करना है आप कोई से भी बाती ले सकते हैं गोल लंबी कोई से भी बाती लेकर इसके अलावा दोस्तों अगर आपको देखे धतूरे का फल या फिर बेल फल अगर मिल जाता है तो आप अवश्य लें आपकी कोई विशेश मनो कामना है या संतान सुक की प्राप्ति अगर आपको नहीं ह तो आपको धतूरे का फल या बेल फल अवश्य लेना चाहिए दोनों में से आपको कोई साभी फल मिल जाए उस पर आपको देखे चंदन लगाकर सफेद या पीला चंदन लगा ले और साथ बार कलावा लपेटना है अपनी मनों कामना बोलकर और इन सभी वस्तू को लेकर का जाब करते वे जल अवश्य अरपित करें और साथ ही भगवान शंकर को पीला या सफेद चंदन अवश्य लगाए और अपनी मनों कामना बोलकर धतूरे का फल अगर आपको मिल जाता है तो धतूरे के फल पर आपको पीला या सफेद चंदन लगा कर साथ बार कलावा लप पेटना है अगर आपको धतुरे का फल नहीं मिलता तो अगर आपको बेल फल मिल जाता है तो बेल फल को भी ऐसे ही पीला या सफेज चंदन लगा कर आपको साथ बार कलावा लपेट कर शिवलिंग पर चड़ा देना है आपकी कोई भी विशेश मनोकामला है संतान की नोकरी की विवाग की कोई भी मनोकामला है उसके लिए आप इस उपाय को कर सकते हैं साथ ही दोस्तों इस दिन शनिवार के दिन आपको शनिदेव का पूजन अवश्य करना है शनिदेव के आगे एक सरसो के तेल का दीपक अवश्य जलाए और शनिदेव के आगे ही 11 या 21 या 108 बार ओ ओम श्रम शनेश्चराय नमा का जाद जरूर करें पीपल व्रिक्ष के नीचे जो आपने लाल बाती का दीपक बनाया है जिसमें थोड़े से काले तिल डाले थे उस दीपक को आपको वहाँ पर जला देना है और आपने जो एक रुपे का सिक्का और दो कीले ली थी देखे एक रुपे का सिक्का आपको मतलब पीपल व्रिक्ष की जड़ पर चड़ा देना है और पीपल व्रिक्ष की जड़ होती है उसके आसपा जो मिट्टी होती है वहाँ पर आपको उन दो कीलो को गाड़ देना है देखे पीपल की जड़ में नहीं गाड़ना है आपको ने भी दोश हैं वो भी दूर होंगे आपके पितर आपसे प्रसन होंगे और साथ ही जो आपकी मनो कामना है वो अवश्य ही पूरी होगी दोस्तों शनिवार का दिन बहुत ही शेष्ट माला गया है और शनीदेव के आराध्धे माले जाते हैं भगवान शंकर जब हम भगवान शंकर का पूजन करते हैं तो शनिदेव भी प्रसन होते हैं और शनी से सम्मंदित जो भी हमारे उपपर मतलब दोष चल रहे होते हैं वो भी शांत होते हैं दोस्तो शनिवार के दिन पीपल पर पितरों का वास माला गया है पीपल के नीचे दीपक जलाने से हमारे पितर भी प पूरी होगी दोस्तो बैसाक का महिना सबसे ही शेष्ट और पावन माना गया है इस महिने में किया गया कोई भी छोटा सा उपाए भी बहुत ही फलदाई माना जाता है तो आप इस दिन ये उपाए अवश्य करें दोस्तो अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेर जुरूर करें और कमेंट बोक्स में हर हर महादे ववश्य लिखें आप सभी को जैशी कुछना